द्रिश्टी आईएस के आडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज का आर्टिकल सिविल सर्विसेज मुख्य परिक्षके प्रश्ण पत्र एक के समाज खंड से जुड़ा है जो विविध लेखों पर आधारित है तो आईए लेख की शुरुआत करते हैं भारतिय क्रिशी का महिला करण भारत जैसे विकासशील देश की अर्थविवस्था के विकास में क्रिशी की बेहद एहम भूमिका है इसकी वज़ा है कि देश की आबादी का बड़ा हिस्सा क्रिशी पर आधारित है ये क्षेतर अर्थविवस्था के प्रात्मिक शेतर में शुमार होता है और भारतिय सम्विधान द्वारा इसे राज्य का विशे माना गया है जहां तक क्रिशी में महिलाओं की भूमिका का सवाल है तो सभ्यता के शुरुआत से ही क्रिशी में महिलाएं अपना योगदान देती रही है लेकिन बदलते दोर में अन्ने क्षेत्रों की तरह क्रिशी क्षेत्र में भी महिलाओ की भागिदारी में इजाफा देखा जा रहा है इस उडियो आर्टिकल के माधियम से हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि क्रिशी का महिला करण से आखिर क्या तात पर रहे है इसके अलावा हम भारतिय क्रिशी में महिलाओं की भूमिका को भी रेखांकित करने का प्रयास करेंगे क्रिशी के महिला करन की रह में आने वाली तमाम चुनोतियों और सरकार द्वारा इन चुनोतियों को कम करने की दिशा में किये जा रहे प्रयासों की भी परताल हम इस आर्टिकल के माध्यम से करेंगे साथ ही क्रिशी क्षेत्र में महिलाओं के समक्ष चनोतियों को कम करने के उपायों पर भी बात करेंगे तो आईए सबसे पहले समझते हैं कि क्रिशी का महिला करण आखिर है क्या और इसमें महिलाओं की भूमिका क्या है दरसल क्रिशी के महिला करण से सामानने आशे क्रिशी गतिविधियों में महिलाओं की बढ़ती भागिदारी से है इसकी व्याक्ख्या इस प्रकार से भी की जा सकती है कि अन महिलाओं के प्रतिष्त में वृद्धी हो रही है जो कृशी क्शितर में आर्थिक रूप से सक्रिये हैं। गरतलब है कि वैश्विक स्तरपर चार सो मिलियन से अधिक महिलाएं कृशी कारियों में संलगन हैं। ग्रामीन महिलाए सामाजिक आर्थिक स्थेती के आधार पर अलग-अलग तरीकों से क्रिशी गतिविधियों में लगी हुई हैं खादे सुरक्षा सुनिश्चित करने और स्थानिय क्रिशी जै विविधिता के सनरक्षन में महिलाओं की एहम भूमिका है ग्रामीन महिलाए दैनिक घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए विविध प्राकृतिक संसाधनों के एकिकरत प्रबंधन और उप्योग के लिए भी जिम्मेदार हैं आक्सफर्म इंडिया के मताबिक भारत में लगभग 80% क्रिशी कारे महिलाओं द्वारा किया जाता है हालकि उनके पास केवल 13% जमीन है महिलाएं क्रमशे 60-80% भोजन और 90% देरी उत्पादन में योगदान देती हैं 2010 और 11 क्रिशी जनगर्णा के अनुसार भारत में लगभग 118.7 मिलियन काश्टकारों में से 30.3 फीसद महिलाएं थी इसी तरह अनुमानित 144.3 मिलियन क्रिशी श्रमिकों में से लगभग 42.6 फीसद महिलाएं थी परिचालन होल्डिंग्स यानि उपरेशनल होल्डिंग्स के स्वामित्व के संदर्भ में नवीन तम दसवी क्रिशी जनगर्णा 2010-11 से 2015-16 के दोरान देश में महिला उपरेशनल होल्डिंग का प्रतिशत लगभग 13 फीसद से बढ़कर 14 फीसद हो गया है जबकि सकल घरेलूत पाद में लगभग 16 फीसद योगदान देने वाली क्रिशी तेजी से एक महिला उन्मुगतिविधी बनती जा रही है मेरिलेंड विश्विध्याले और नेशनल काउंसिल ऑफ अप्लाइड एकनॉमिक रिसर्च एनसी एई आर दोहजार अठारा दौरा जारी किये गए हाल के आकड़ों में कहा गया है कि भारत में महिलाएं 42 फीसद से अधिक क्रिशी श्रंबल का गठन करती हैं लेकिन उनके पास 2 फीसद से भी कम खेत हैं यहां एक एहम बात ये भी है कि क्रिशिक शेत्र में सभी आर्थिक रूप से सक्रिय महिलाओं में से 80 फीसद कारेरत हैं इन में 32 फीसद क्रिशी शंबल में और 48 फीसद स्वन योजित किसानों में शामिल हैं NSSO की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में लगभग 18 फीसद किसान परिवार महिलाओं के नितरत्व में हैं आर्थिक सर्वेक्षन 2017-18 के अनुसार ग्रामीन से शहरी क्षेत्रों में पुरुशों के प्रवास में वृद्धी के परिणाम सुरूप क्रिशी में महिलाओं की सक्रियता बढ़ी है वो लेखनिये है कि महिलाओं क्रिशी कारेबल की रीड है और भारतिय अर्थवेवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है ग्रामीन भारत में लगभग 33 फीसद क्रिशक और लगभग 47 फीसद खेती हर मजदूर महिलाओं है कुल मिला कर देखें तो 84 फीसद ग्रामीन महिलाओं ऐसी हैं जो अपनी आजीवी का के लिए क्रिशी पर निर्भर है आईए अब समझते हैं क्रिशी के महिला करन की रह में क्या चुनौतियां है दरसल क्रिशी में लगी महिलाओं के सामने सबसे बड़ी चुनौती माननेता के मुद्दों से जुड़ी है भूमी अधिकारों के अभाव में महिला क्रिशी मजदूरों, खेती हर की विद्वाओं और किराइदार किसानों को किसानों के रूप में माननेता से वन्चित कर दिया जाता है ये ध्यान दिया जाना चाहिए कि महीलाओं के भूमी के अधिकार के बारे में कम जागरूकता समस्या की भयावेता को बढ़ाती है इसके अलावा परिवार के पुरुष सदस्यों और रिष्टेदारों के साथ किसी भी संगर्श से बचने के लिए महीलाओं की अनिच्छा अन्यकारक हैं जो क्रिशी भूमी तक महीलाओं की पहुँच को बाधित करते हैं दूसरे एहम चुनोती भूमी अभी लेखों के अनुचित रख रखाव, आकडों के खराब प्रबंधन और भूमी अभी लेखों के सीमित डिजिटली करण से जुड़ी है जिसके कारण लाभार्तियों के पहचान से संबंधित समस्याएं पैदा होती हैं लहाजा किसानों के उत्थान से संबंधित क्रिशी योजनाओ के कार्यान वैन का समुचित लाभ महिलाओ को नहीं मिल पाता उदाहरन के तौर पर 2019 में घोशित प्रधान मंतरी किसान सम्मान निधी योजना के क्रियान वैन में ऐसी ही कुछ चुनोतियों का सामना किया जा रहा है अगला जटिल और बेहत संवेदंशील मुद्दा खेती हर विद्वाओं और संपत्ति तक पहुँच से जुड़ा हुआ है गोर तलब है कि पिछले 20 वर्षों में 3 लाग से अधिक किसानों ने गरीबी, कर्ज और अपमान से बचने के लिए आत्महत्या कर ली है अकेले महराष्ट्र में लगभग 53,000 से अधिक खेती हर विद्वा हैं भूमे के स्वामित्व का मुद्दा या वे जिस जमीन पर खेती कर रहे हैं उसके स्वामित्व के दावे के संदर्भ में सबसे बड़ी चुनोती महिलाओं की शक्ती हीनता है 2015 के एक आकड़े के मुताबिक लगभग 86 फीसद महिला किसान हमारे समाज में स्थापित पित्र सतात्मक व्यवस्था के कारण जमीन के इस मालिकान हक से वंचित हैं भूमे के स्वामित्व की कमी के कारण महिला किसानों को बैंकों से संस्थागत रिन भी मोहिया नहीं हो पाता है भूमे पर कबजे की समस्या भी एक एहम चुनोती बनती जा रही है ये समस्या पिछले कुछ वर्षों में दो गुनी हो गई है जिसके परड़ाम स्वरूप खेतों का ओसत आकार सिकुड़ गया है ये भी एक कारण है कि अधिकांश किसांच छोटे और सीमान श्रेणी के अंतरगत आते हैं यानि जिन के पास दो हेक्टेर से कम भूमी है ये ऐसी श्रेणी है जो निर्विवाद रूप से महीला किसानों को शामिल करती है बात चाहे भारत की हो या दुनिया के दूसरे देशों की लिंग के अनुकूल मशीनरी का होना एहम चुनोती बनी हुई है महीला कृशक और मजदूर आम तोर पर श्रम गहन कारें जैसे घास काटना, निराई करना, चुनना, कपास की छड़ी संग्रह, पशों की देख भालादी करते हैं खेत में काम करने के अलावा उनके पास घरेलू और पारिवारिक जिमेदारियां भी हैं इसके इलावा पुरुष किसानों की तुलना में अधिक घंटों तक काम और अधिक काम करने के बावजूद भी महीला किसान ना तो आउटपुट पर कोई दावा कर सकती हैं और ना ही उच्च मजदूरी दर के लिए आवाज उठा सकती हैं कम मुआफ़े के साथ एक बड़ा हुआ काम उनके हाशे पर होने के स्थिति के लिए जिम्मेदार है विबिन कर्शी कारियों के लिए लिंग अनुकूल उपकरन और मशीनरी का होना भी एक एहम गोर करने वाली बात है दरसल अधिकांश क्रशी मशीनरी महिलाओं के लिए संचालित करना मुश्किल है इसके लिए जरूरी है कि निर्माताओं को बहतर समधान के लिए प्रोथसाहित किया जाए महिला किसानों को रियायती किराय की सेवाय प्रदान करने के लिए कई राज्य सरकारों द्वारा प्रवर्तित फॉर्म मशीन रिबैंकों और कस्टम हायरिंग केंद्रों को चालू किया जा सकता है अंतिम तो नहीं लेकिन एक एहम चुनोती ये भी है कि पुरुषों की तुलना में महिलाओं के पास खेती को अधिक उत्पादक बनाने के लिए आमतोर पर संसाधनों और आधुनिक आधानों जैसे बीज, उर्वरक, कीटनाशक, आधी की कम पहुँच होती है खादे और कृषी संगठन का कहना है कि महिला और पुरुष किसानों के लिए उत्पादक संसाधनों तक समान पहुँच विकास शील देशों में कृषी उत्पादन को 2.5 से 4 प्रतिशत तक बढ़ा सकती है इसी क्रम में पुरुष और महिला के बीच लिंग आधारित वेतन का अंतर होना भी एक समस्या है ऐसे में सवाल है कि इन चुनोतियों से निपटने के लिए सरकार क्या-क्या प्रयास कर रही है दरसल 15 अक्तूबर को क्रिशी और किसान कल्यान मंत्राले द्वारा भारत में राष्ट्रे महिला किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है इस दिवस को मनाय जाने का मकसद क्रिशी में महिलाओं की बहु आयामी भूमी का बुआई से लेकर रोपन, जलनिकासी, सिंचाई, उर्वरक, पौधा संरक्षन, कटाई, निराई और भंडारन तक को माननेता देना है आपको बता दें कि ग्रामीर महिलाओं के अधिकारों पर महिलाओं के खिलाफ बेदभाव के उन्मूलन से संबंधित संयुक तराश्र समिती कि सिफारिश 34 के अनुसार भूमी अधिकार बेदभाव मानव अधिकारों का उलंगन है इसलिए इस संबंध में कई कदम उठाए गए हैं जिन में देहिंदू सक्सेशन अमेंडमेंट एक 2005 एहम है इस अधिनियम के माधिम से बेटियों को समान अधिकार और समान विरास्त अधिकार प्रदान किये गए हैं इसके अलावा केंद्रिय महिला और बाल विकास मंत्राले द्वारा तैयार राष्ट्रे महिला नीती 2016 के मसादे द्वारा महिलाओं के लिए भूमी अधिकारों के महत्व को माननेता दी गई सरकार द्वारा उठाये गए कदमों में महिला किसान सशक्ती करण योजना यानी MKSP भी काफी एहम है ग्रामीर विकास मंत्राले द्वारा कार्यान वित्य योजना विशेश रुप से महिला किसानों के लिए एक कारेक्रम है जो दीन द्याल अंतियोदे योजना राष्ट्रे ग्रामीर आजिविका मिशन का एक उपघटक है इस योजना का मकसद किशी में महिला भागिदारी को बढ़ा कर और उनके लिए स्थाई आजिविका के अफसरों का स्रिजन करके महिलाओं को सशक्त बनाना है इस परियोजना में 60 फीसद तक और उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए 90 फीसद तक सहायता केंद्र सरकार द्वारा प्रदान की जाती है इसके अलावा सरकार द्वारा महिला स्वा सहायता समूह पर भिध्यान देना शुरू किया गया है ताकि उन्हें क्षमता निर्माण गतिविधियों के माध्यम से माइक्रो क्रेडिट से जोड़ा जा सके और विभिन निरने लेने वाले निकायों में उनके प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करके और जानकारी प्रदान की जा सके इन तमाम प्रयासों के बावजूद भी महिलाओं को बराबर के अधिकार और सम्मान नहीं मिल पाए हैं। ऐसे में सवाल है कि क्या हो आगे की रहा। जैसा कि हमने पहले ही जिक्र किया खादे और कृशी संगठन मानता है कि भूमी और स्वामित्व अधिकारों के माध्यम से महिलाओं को सशक्त बना कर विकासशील देशों में कुल कृशी उत्पादन को 2.5 से 4 फीसी तक बढ़ाने की क्षमता है और इससे दुनिया भर में भूख को 12 से 17 फीसद तक कम किया जा सकता है। ऐसे में कृशी गत सुधारों को जल से जल्द लागू करना सरकारों की प्रात्मिक्ता होनी चाहिए। कृशी और खेती हर विद्वाओं को अधिकार देने में नीती गत पक्षागात को आर्थिक, राजनेतिक, सामाजिक और मनोवग्यनिक रूप से ग्रामीर महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए पहचानने की जरूरत है। इसके अलावा लिंग के अनुकूल नीती होना भी एक एहम चुनौती है। इसलिए इस दिशा में जरूरी सुधारों की दरकार है। भारतिय समविधान के अनुच्छेद 14 द्वारा दिये गए अधिकारों के तत्वाधान में भी भूमिके स्वामित्व बनाम नियंतरण के बीच की खाई को कम करना, लिंग में आर्थिक समानता को प्राप्त करना जैसे प्रयास शामिल है। अगला एहम सुधार है क्रिशी और ग्रामीर विकास के लिए नेशनल बैंक की माइक्रो फैनेंस पहल के तहट रिंग के प्रावधान को प्रोथसाहित किया जाना। इसके अलावा निर्माताओं को महिलाओं की जरूरतों के अनुकूल, उपकरण और मशीनरी का उत्पादन करने के लिए प्रोथसाहित किया जाना भी एक एहम सुधार हो सकता है। महिला के इंदरित रणनीती और उन्हें समर्पित्वय भी शामिल किया जाना एक एहम बदलाव साबित हो सकता है। इसके अलावा क्रिशी में महिलाओं के लिए कौशल सशक्ती करन, स्वेम सहता समूह का निर्मान आदी भी कारगर कदम साबित हो सकते हैं। महिलाओं को आतनिर्भर बनाने के लिए सामुई खेती की संभावना को प्रोथसाहित किया जा सकता है। हाला कि कुछ स्वेम सहता समूहों और सहकारी आधारे डेरी गतिविधियों जैसे राजस्तान में सरस और गुजरात में अमूल द्वारा महिलाओं को प्रशिक्षन और कौशल प्रदान किया गया है। इसके अलावा सरकार की प्रमुख्य योजनाओं जैसे राष्ट्रे खाद्य सुरक्षा मिशन, बीज और रोपन सामगरी पर उप मिशन और राष्ट्रे कृशी विकास योजना में महिला के इंद्रित रणनीती और समर्पित विया को शामिल भी किया जाना चाहिए। बहरहाल क्रिशी में महिलाओं के योगदान को व्यापक और मजबूत बनाने के लिए जरूरी है कि उन्हें न केवल प्रोत्साहित किया जाए बलकि उनसे संबंधित चुनोतियों का भी समधान किया जाए। आईए अब नोट करते हैं आज का सवाल क्रिशी के महिला करण से आप क्या समझते हैं भारतिये क्रिशी में महिलाओं की भागिदारी पर चर्चा करते हुए महिलाओं से जुड़ी चुनोतियों को रिखांकित करते हुए ठोस समधान सुझाईए।